दोस्तों 6G आज के समय में हम बात कर रहे हैं, लेकिन 5G का डिप्लॉयमेंट तो हुआ नहीं तो 6G की बात हम इतनी ज़्यादा जल्दी यहाँ पर क्यों कर रहे हैं? एक बात बताओ 6G का जो टाइम है वो शायद आने वाले समय में शुरू हो सकता है, क्योंकि 2025 अब एक ऐसा ईयर हो रहा है जहाँ पे अब 6G के standards हो रहे हैं, मीटिंग्स हो रही है और अलग अलग चीजों पे यहाँ पे काम चल रहा है। और अगर हम बात करें 5G और 6G में कंपेरिजन की, तो कहा जा रहा है कि 5G से ऑलमोस्ट 100 टाइम्स फास्ट होगा, लेकिन यार यही सेम चीज तो यार 4G के साथ भी तो कही गई थी, यानी कि पहले कहा गया था कि 3G से ज्यादा फास्ट 4G होगा, जब 4G हम यूज करने लगे तो बोला गया 5G और ज्यादा फास्ट होगा, उसके बाद 5G भी हम यूज करने लगे, लेकिन लोगों को इतना बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता नहीं है। लेकिन सच बात है कि 5G के आने के बाद 4G की भी कैपेबिलिटी थोड़ी इंप्रूव हुई है और जो क्वालिटी ऑफ नेटवर्क होता है वो भी मैंने देखा कि पिछले कुछ समय में काफी ज्यादा इंप्रूव है, चाहे हम जियो में बात करें, एयरटेल में बात करें। लेकिन फिर भी इंडिया में जब भी हम 6G की आने वाली टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करते हैं तो हमारे साथ ये बात रहती है कि जहां पहले ग्लोबल लेवल पे कोई टेक्नोलॉजी आ जाती थी, उसके बाद पांच दस साल का टाइम लगता था इंडिया में आने के लिए। लेकिन अब देख के ऐसा लग रहा है कि इंडिया में जैसे 6G की बात करें तो शायद आपको आने वाले समय में बहुत ही ज्यादा जल्दी देखने को मिल सकती है। लेकिन ये जल्दी का मतलब ये नहीं कि एक साल दो साल, कम से कम पांच से सात साल आपको इसका इंतजार करना पड़ेगा। देखो 6G का जो इनिशियल डेवलपमेंट था वो कुछ साल पहले शुरू हो चुका था। 2025 में जो standards होते हैं वो डिसाइड हो रहे हैं। 2026 में इसके इनिशियल टेस्ट बेड और इनिशियल चीजें तैयार होंगी और जो पहले प्री कमर्शियल 6G devices होंगे वो 2028 से पहले आने नहीं वाले, यानी कि वो फोन जिनके अंदर आप 6G को यूज करें इसे क्वालकॉम वाले रेडी कर रहे हैं अलग अलग OEM पार्टनर के साथ बात करके, जिसके अंदर ऑलरेडी इन डिवाइसेस के अंदर टेस्टिंग की जा सके। तब तक जो बैक एंड में नेटवर्क होगा वो तैयार किया जाएगा, यहाँ पे जो 6G के नोड्स होंगे उन्हें तैयार किया जाएगा, जो यहाँ पे एंटीनाज होंगे उनको यहाँ पे डेवलप किया जाएगा। यानी कहने के लिए अभी आज के समय में चीजों में काफी ज्यादा टाइम है, लेकिन हाँ डायरेक्शन हमारा सही है और 6G का इंप्लीमेंटेशन 2030 तक हो सकता है। हालांकि ये मत समझना कि शायद 2030 तक इंडिया में देखने को मिले, इंडिया में शायद थोड़ा सा टाइम लग सकता है, क्योंकि बात बताऊं 6G के आने में अभी बताऊं डिफरेंस क्या है। 6G अभी भी बहुत ज्यादा दूर है और 6G अगर आएगा तो पहले यूएसए, साउथ कोरिया या चाइना जैसी कंट्रीज में आपको पहले देखने को मिलेगा। इंडिया में शायद आप 2031, 2032 में एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि 5G के साथ भी ये हुआ था। 2019 में 5G सबसे पहले साउथ कोरिया में आया, फिर आपको यूएसए के अंदर देखने को मिला, फिर आपको देखने को मिला चाइना के अंदर। लेकिन इंडिया के साथ स्पेशल केस 5G का ये था कि 2022 में जब 5G आया तो डेढ़ साल के अंदर अंदर ही इंडिया को काफी हद तक तरीके से 5G के साथ कवरेज कर दिया गया और इंडिया के अंदर 5G का डिप्लॉयमेंट बहुत ज्यादा जल्दी हुआ। और ये एक स्पेशलिटी रहती कि इंडिया के अंदर स्केल में काफी तेजी से काम होता है। ये एक बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया ने 4G का रिवोल्यूशन भी बहुत जल्दी देखा, 5G का भी देखा और 6G का भी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा जल्दी देखेंगे। लेकिन ये सारी बातें तो हुई इनके बैक एंड में। एट द एंड कंज्यूमर को यहाँ पे क्या मिलेगा? देखो सबसे पहले तो हम 6G के अंदर आज के समय में टेराबिट्स स्पीड की बात कर रहे हैं। हालांकि बात करें तो रिसर्चर्स ने, साइंटिस्ट ने जो 6G के अंदर जो मैक्सिमम स्पीड जो अचीव कर रहे हैं वो 100 जीबीपीएस में अचीव कर रहे हैं, यानी कि 100 जीबीपीएस।
लेकिन इसे टेराबिट्स तक ले जाने की भी कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही यहाँ पे बात की जाए तो लेटेंसी मिली सेकेंड में बात की जाती है, लेकिन यहाँ पे 6G के अंदर लेटेंसी होगी माइक्रो सेकेंड में, और इसका जो यूज केस होगा वो रियल टाइम में होगा, यानी कि आप रियल टाइम में कोई भी चीज को एंजॉय कर पाएंगे। क्लाउड गेमिंग तो एक बहुत छोटी सी चीज है जो आज के समय हम देख रहे हैं, लेकिन पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम रियल टाइम में हम चला पाएंगे, और जो लेटेंसी जब माइक्रो सेकंड की रहेगी तो ये बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट चीज रहेगी। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात है कि 6G के अंदर स्पीड टेराबिट्स इंप्रूव की जा रही है। इवन 5G के अंदर भी जो स्पीड्स प्रॉमिस की गई थी वो ten G B P S, twenty G B P S promise की गई थी, लेकिन आज के समय में रियलिटी में बात करें तो 5G के अंदर वन जी बी पी एस भी आपको रेयरली स्पीड देखने को मिलती है। आमतौर पे 100, 200, 300, मेरे को पर्सनली 400, 500, 600 एमबीपीएस तक ही स्पीड देखने को मिलती है। वन जी बी पी एस तब है जब आप घर के थोड़ा बाहर निकलो तो आपको थोड़ी बेटर स्पीड देखने को मिल सकती है। लेकिन प्रैक्टिकलिटी की बात यह कि यहाँ पे इतनी ज्यादा स्पीड्स नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो 6G का जो इंप्लीमेंटेशन हुआ था वो इंडिया में या ग्लोबल लेवल पे काफी अलग तरीके से हुआ, जिसके अंदर सब सिक्स गीगाहर्ट्ज बैंड के ऊपर ज्यादा काम किया गया था, और जो अल्ट्रा हाई स्पीड प्रॉमिस की गई थी वो आपके मिलीमीटर वेव वाले बैंड में यहाँ पे की गई थी। मिलीमीटर वेव के साथ ये रहता है कि आप ज्यादा हाई स्पीड्स को एंजॉय कर सकते हो, लेकिन उसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इंडिया में एक भी फोन नहीं है जो मिलीमीटर वेव को सपोर्ट करता हो। यहाँ तक कि मिलीमीटर वेव 5G अगर आ भी गया, बीच में अगर कोई पहाड़ आ जाए, दीवार आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो उससे स्पीड पे बहुत फर्क पड़ता है। लेकिन आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, इंडिया में ऑलरेडी मिलीमीटर वेव 5G का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है। जियो ऑलरेडी इस चीज को इंप्लीमेंट कर चुका है, लेकिन यहाँ पे इसका जो इंप्लीमेंटेशन होता है वो इंटरप्राइज साइड में रहता है और उस जगह रहता है जहाँ पे इसका एग्जैक्टली में यूज केस हो। नॉर्मल यूजर को अभी इसका यूज केस नहीं दिया जा रहा क्योंकि अभी फीजिबल नहीं है इस चीज को इंप्लीमेंट कर पाना। जैसे मिलीमीटर वेव आपको 5G के अंदर देखने को मिला, ऐसे ही 6G के अंदर आपको सेंटीमीटर वेव देखने को मिलेंगी, जिसके अंदर टेराबिट्स स्पीड्स को अचीव किया जा सके। लेकिन ये जो टेराबिट्स स्पीड होंगी ये हो सकता है कि सब लोगों तक ना पहुंचे और नॉर्मल कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए इसके अंदर सब terahertz वाली फ्रिक्वेंसी बैंड्स को यूज किया जाए या फिर सब सेवन गीगाहर्ट्ज को यूज किया जाए, जिसके अंदर यहाँ पे स्पीड जो रहेंगी वो 5G से ज्यादा बेटर रहेंगी, लेकिन आपको ऑब्वियसली वो क्रेजी स्पीड देखने को नहीं मिलेंगी जैसा 6G के अंदर आपको प्रॉमिस किया जाएगा। और हाँ, इसके ऑफिशियली जो डिवाइसेस रहेंगे वो आपको 2030 तक ही देखने को मिलेंगे, 2030 से मैक्स टू मैक्स 2029। उससे पहले तो आप एक्सपेक्ट मत करना कि पहला 6G का फोन आएगा। और हाँ, 6G का फोन अगर आ भी गया तो इंडिया में लॉन्च 2030 से पहले तो नहीं होने वाला, ये भी एक बात है। अगली इंपॉर्टेंट चीज है कि इंडिया का 6G में रोल क्या रहेगा, क्योंकि एक बात मैंने देखी जैसे कि 5G जो था उसके अंदर इंडिया का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, क्योंकि ज्यादातर जो पेटेंट्स थे वो सारे बाहर के लोगों ने फाइल करे थे। यहाँ पे चाइना आता है, कोरिया आता है, अमेरिका आता है, वहां पे मेजोरिटी पेटेंट्स को फाइल किया गया था, इवन जितनी भी टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी थी। लेकिन फाइनली 6G में ऐसा हो रहा है कि यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन जो कंपनीज है और जो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स है जैसे आईआईटी मद्रास वगैरह हो गए, ये लोग ऑलरेडी 6G पे काम कर रहे हैं और अपनी तरफ से पेटेंट्स वगैरह को भी फाइल कर रहे हैं। तो पहली बार हिस्ट्री में अब ऐसा हो रहा है कि हम लोग टेलीकम्युनिकेशन की जो नेक्स्ट जनरेशन आ रही है उसके अंदर कुछ कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। ये वाकई में बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि इससे पहले ऐसी चीजें एग्जिस्ट नहीं करती थी। इवन 5G के लिए भी चीजें एग्जिस्ट नहीं करी थी। 6G के अंदर अगर हो रहा है तो एक अच्छी बात है कि रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ पे कवर कर रहे हैं और एटलीस्ट हमारे एंड से कुछ रिसर्च पेपर पब्लिश हो रहे हैं और कुछ कंट्रीब्यूशन जा रहे हैं पेटेंट्स में। लेकिन इन द एंड बात है कि इसका कंज्यूमर को क्या बेनिफिट मिलेगा। देखो कंज्यूमर को अभी ये बेनिफिट मिल सकता है कि यहाँ पे ऑलरेडी 6G के आने से 5G का जो डिप्लॉयमेंट होता है वो ज्यादा स्ट्रांग होगा। इसके साथ ही 6G के लिए जो ऑलरेडी जो एंटीनाज होते हैं उसके प्रोटोटाइप जियो जैसी कंपनी ऑलरेडी ट्राई आउट करना शुरू कर रही है। तो आप समझ सकते हैं कि जब 6G का रोल आउट होगा तो यहाँ पे इंडिया के अंदर भी आपको 6G बहुत ही ज्यादा जल्दी देखने को मिल सकता है। अब हमें उतना ज्यादा इंतजार ना करना पड़े। लेकिन बात आती है कि at the end of the day ये आपको किस तरीके से बेनिफिट कर सकता है। देखो इसके मल्टीपल यूज केसेस है और one of the biggest use case जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है कि real time AI powered operating system का। यानी कि एलॉन मस्क ने भी रिसेंटली अपने जो रोगन के पॉडकास्ट में बोला था कि शायद फ्यूचर में हम लोग एक फोन को यूज ना करें, फोन जैसा एक डिवाइस होगा जिसमें कैमरा होगा, डिस्प्ले होगा, लेकिन हो सकता है पूरी की तरह से इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड रहे और जो भी आप चीज देख रहे हैं वो उस क्लाउड में सर्वर में रन होगी और आप उसको उसे डिस्प्ले पर यहाँ पर रियल टाइम में देख रहे हैं। शायद कुछ इस तरीके की चीजें यहाँ पे डेवलप हो सकती है, यानी कि एआई पावर्ड ओएस जो पूरा क्लाउड में रन करेगा और उसको स्ट्रीम किया जाएगा आपके फोन के ऊपर। और कोई भी चीज आपको देखनी होगी वो आप एआई के थ्रू यहाँ पे आप देख पाएंगे, यानी कि एप्स हो गई, सोशल मीडिया होगा, ब्लॉग पोस्ट हो गई, यूट्यूब वीडियोस हो गए, सब कुछ एआई के थ्रू आप यहाँ पे एंजॉय कर पाएंगे। ये एक बहुत ही बड़ा फार फेच्ड ड्रीम लगता है, लेकिन 6G में इस चीज को अचीव भी करने की कोशिश की जा रही है कि रियल टाइम में यहाँ पे किस तरीके से चीजें की जा सके। इसके अलावा इसका जो यूज केस रहेगा वो ह्यूमन एंड रोबोट्स में किया जाएगा, जैसे कि टेस्ला का टेस्ला बॉट आता है, एक वन एक्स tech कंपनी का नियो रोबोट आता है, यानी कि 6G network से ये रोबोट्स को भी कनेक्ट किया जा सकेगा। हालांकि बहुत ज्यादा 10 से 15 साल वाले ड्रीम के बारे में बात कर रहा हूं मैं, लेकिन ये टेक्नोलॉजी का जो फाउंडेशन होता है वो आज से डलना शुरू हो गया है। 10-15 साल बाद हम देखें कि चीजें यहाँ पे किस तरीके से काम करती है। और हाँ, सेल्फ ड्राइविंग कार्स, अलग अलग सेफ्टी वाली चीजें, इसके बारे में हमने पहले भी सुना था, लेकिन इंप्लीमेंटेशन शायद हम देखें एग्जैक्टली होगा कि नहीं होगा इसके बारे में नहीं पता, लेकिन ये कुछ यूज केसेस के बारे में बताया गया। अगली बात ये कि यहाँ पे 5G का इंपैक्ट कैसा पड़ेगा, क्योंकि अब देखा तो 5G अपने मैच्योर फेज में आ रहा है और अपने आप को बेटर कर रहा है। सबसे पहले बात करता हूँ एयरटेल के बारे में। एयरटेल जो है आज के समय में स्टैंड अलोन 5G और नॉन स्टैंड अलोन दोनों के साथ आ रहा है और ये 5G Advanced ऐसे कह रहे हैं जिसके अंदर दोनों के साथ ये काम करेगा और आपको बेटर कवरेज एयरटेल प्रोवाइड करेगा। जियो वाले 5G Advanced के साथ साथ 5.5G ये भी काम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम लोग एडवांस टेक्नोलॉजीज का यूज करके फोन्स के अंदर जिनके अंदर बेटर 5G मोडेम है उनके अंदर आपको बेटर क्वालिटी का 5G प्रोवाइड करेंगे, जिसके अंदर बैटरी भी कम खाएगा, आपको लेटेंसी भी कम देखने को मिलेगी और अच्छी कंसिस्टेंट स्पीड देखने को मिलेगी। इवन आने वाले समय में 5G के जो एडवांस वर्जन है उनको भी रखा जाएगा और उसे 6G लाइट करके भी कहा जा सकता है, यानी कि आपको 6G जैसी स्पीड प्रॉमिस कर रहे हैं लेकिन वो 5G की बैक एंड में ही चलेगा। और हाँ, अगर हम बात करें 6G के लिए तो जो जितना बैक एंड इन्होंने 5G के लिए डेवलप किया था वो आगे भी कंपेटेबल रहेगा 6G के लिए, तो ये एक एडवांस चीज रहेगी। देखते हैं फिर भी क्या रहता है, लेकिन आपको इतना बता सकता हूँ कि आने वाले कुछ साल में इंडिया में जो नेटवर्क ग्रोथ है वो और अच्छी होगी, पेनिट्रेशन और ज्यादा बेटर होगा और 6G के साथ ये चीजें और ज्यादा बेटर होंगी। इवन अगर हम बात करें तो आने वाले कुछ समय में 5G और तरीके से जब मैच्योर होगा तब हम इसका और बेटर तरीके से यूज कर पाएंगे। और अगर अभी अगर किसी को अगर दिक्कत आ रही तो इसका भी जो पैन रोल आउट है वो धीरे धीरे और ज्यादा हाई स्पीड में होगा। और देखा जाए तो 4G काफी ज्यादा पुराने की चीज थी। 4G के अंदर जो मैंने मैक्सिमम स्पीड जो ऑब्जर्व करी थी वो अराउंड 100 एमबीपीएस करी थी। 5G में अभी हमने जो मैक्सिमम स्पीड ऑब्जर्व करी वो 1 जीबीपीएस से 1.5 जीबीपीएस तक ही करी है, लेकिन 6G में शायद ये चीज 10 जीबीपीएस जा सकती है। लेकिन कब जाती है, कैसे जाती है और जो स्पीड रहती है वो कंसिस्टेंटली ज्यादातर लोगों तक कैसे पहुंचती है, ये एक सबसे बड़ा सवाल रहेगा। देखते हैं फ्यूचर क्या रहता है, लेकिन ये कुछ बातें 6G को लेकर जो शायद आने वाले 5-6 साल में काफी ज्यादा हो सकता है। आप लोग यहाँ पे अभी 6G का यूज कर रहे हो लेकिन अपने 5G से खुश हो या फिर 5G से भी खुश नहीं हो आप, तो आपने जो बातें नीचे कमेंट बता सकते हो। और हम वीडियो के अंदर कुछ भी अगर नया सीखा तो सब्सक्राइब किए बगैर कहीं मत जाना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.